नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप मेरे साथ देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास और चुनिंदा खबरें। ओमिक्रॉन की दहशत से दुनिया एक बार फिर सहमने लगी है। देश में भी खतरे का अंदेशा है। अकेले मुंबई में इसके संदिग्ध मरीजों की संख्या पांच तक पहुंच गई है। उधर अभिनेता मुकेश खन्ना ने वीरदास के साथ कंगना रनौत को भी जमकर लताड़ा है। मुकेश खन्ना ने तो कंगना से अवार्ड वापसी की बात कही है। तो केंद्र और महाराष्ट्र सरकार के बीच महामारी पर टकराव का मामला सामने आया है। ताजा विवाद कोविड 19 के ओमिक्रॉन वेरिएंट के उभरने के बाद सामने आया है। इसी बीच भाजपा विधायक आशीष शेलार ने मंत्री आदित्य पर महाराष्ट्र के उद्योगों को पश्चिम बंगाल में ले जाने के लिए ममता की मदद करने का आरोप लगाया है। उन्होंने दोनों नेताओं की मुलाकात पर भी सवाल खड़े किए हैं। इसके अलावा पूर्व मुंबई पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह व सचिन वाझे की एक कमरे में एक घंटे तक मुलाकात इन दिनों चर्चा में है। अब चांदीवाल कमेटी ने दोनों को अलग-अलग तारीख को बुलाया है। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने एक बार फिर दुनिया में सनसनी फैला दी है। 20 से अधिक देशों में इसके मामले पाए जाने की पुष्टि हुई। इस नए वेरिएंट के मामले में दक्षिण अफ्रीका के वैज्ञानिकों का कहना है कि ओमिक्रॉन कितना घातक है और इसका लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, फिलहाल ये कह पाना मुश्किल है। फिलहाल कोरोना के नए वेरिएंट ने अब तक ज्यादातर युवा लोगों को प्रभावित किया है। हम इसके बारे में और अधिक जानकारी जुटा रहे हैं। 2 से 3 हफ्तों के बाद ही हम इसके बारे में अधिक जान पाएंगे। इस बीच लंदन और मॉरिशस से लौटने वाले 3 लोग मुंबई में कोविड पॉजिटिव पाए गए। इसी तरह दक्षिण अफ्रीका से लौटे यात्री के संपर्क में आए एक व्यक्ति भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया। इन 4 नए केसेस से मुंबई में ओमिक्रॉन संदिग्ध मरीजों की संख्या 5 तक पहुंच गई है। मुंबई सहित महाराष्ट्र में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। Additional municipal commissioner Suresh Kakani ने बताया कि जितने नए मामले सामने आए उनमें किसी तरह का गंभीर लक्षण नहीं मिला है। दक्षिण अफ्रीका से लौटे पॉजिटिव व्यक्ति का सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेज दिया गया है। अभिनेत्री कंगना रनौत के खिलाफ देश के अलग-अलग हिस्सों में एफआईआर दर्ज की गई है। एक विवाद खत्म नहीं होता कि कंगना दूसरे वाद विवाद का हिस्सा बन ही जाती है। सर्वोच्च न्यायालय में भी एक याचिका दायर की गई, जिसमें कंगना रनौत के सभी सोशल मीडिया पोस्ट को सेंसर करने और हटाने की मांग की गई है। कंगना ने सोशल मीडिया साइट इंस्टाग्राम पर यह खबर साझा करने के साथ ही मजाकिया अंदाज में भी अपनी प्रतिक्रिया देते हुए लिखा कि वह देश की सबसे ताकतवर महिला है। बड़बोलेपन के कारण कई फिल्मी सितारे भी कंगना पर जमकर निशाना साधते हैं। अब अभिनेता मुकेश खन्ना ने वीरदास के साथ कंगना को भी जमकर लताड़ा है। मुकेश खन्ना ने तो कंगना से अवार्ड वापस लेने तक की बात कही है। मुकेश खन्ना वीडियो में कहते हैं कि सर, आपने वीरदास का खुला विरोध किया, लेकिन उसके खिलाफ आपने कुछ नहीं बोला। जिन्होंने कहा कि हमारे देश को आज़ादी भीख में मिली थी, ऐसे बदतमीज इंसान सिर्फ तालियां बटोरती हैं। मैं मर्द से लड़ सकता हूं, लेकिन महिला से बिल्कुल नहीं लड़ सकता। ये मेरी फितरत में नहीं है। मैं आमतौर पर लड़ने में विश्वास नहीं रखता हूं। हाँ, देश के खिलाफ जो भी होगा मैं उसके खिलाफ बोलूंगा। केंद्र और महाराष्ट्र सरकार के बीच राजनीति से इतर अब कोरोना वायरस महामारी पर भी टकराव का मामला सामने आया है। ताज़ा विवाद कोविड 19 के ओमिक्रॉन वेरिएंट के उभरने के बाद सामने आया। दरअसल जहां केंद्र सरकार ने हाल ही में कुछ गाइडलाइंस जारी कर राज्यों को कोरोना को रोकने के तरीके बताए थे, तो वहीं महाराष्ट्र सरकार ने इन गाइडलाइन से एक कदम आगे जाते हुए अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए कुछ और नियम लागू कर दिए। इसे लेकर दोनों पक्षों के बीच टकराव की स्थिति पैदा हो गई। बताया गया कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने महाराष्ट्र सरकार को हाल ही में कहा कि अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए उसकी नई गाइडलाइंस केंद्र से अलग है, इसीलिए उसे अपने नियमों को केंद्र की तर्ज पर पंक्तिबद्ध करना होगा ताकि पूरे देश में गाइडलाइंस को समान तरह से लागू किया जा सके। हालांकि एक मीडिया समूह से बातचीत में महाराष्ट्र के मुख्य सचिव देवाशीष चक्रवर्ती ने साफ किया कि महाराष्ट्र अभी अपनी गाइडलाइंस में कोई संशोधन या बदलाव नहीं करेगा। बाद में ऐसे किसी बदलाव के बारे में विचार किया जा सकता है, तभी प्रतिबंधों को लेकर भी विचार किया जा सकेगा। इससे पहले भी केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने महाराष्ट्र के अतिरिक्त मुख्य सचिव को चिट्ठी लिखी थी। भाजपा ने शिवसेना के नेता तथा प्रदेश के पर्यटन व राज्य शिष्टाचार मंत्री आदित्य ठाकरे और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बीच हुई मुलाकात पर सवाल खड़े किए। बुधवार को भाजपा विधायक आशीष शेलार ने मंत्री आदित्य पर महाराष्ट्र के उद्योगों को पश्चिम बंगाल में ले जाने के लिए ममता की मदद करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि मंत्री आदित्य ममता के साथ गुप्त बैठकें कर रहे हैं। वो ममता को महाराष्ट्र के रोजगार, व्यापार, उद्योग और कारखानों को पश्चिम बंगाल में ले जाने के लिए मदद कर रहे हैं। शेलार ने सवाल पूछते हुए कहा कि आदित्य ने ममता के साथ सरकारी स्थल के बजाय निजी होटल में बैठक क्यों की? गुप्त तरीके से बैठक करने की वजह क्या है? दोनों के बीच क्या चर्चा हुई? इसका विवरण सार्वजनिक क्यों नहीं किया गया? ममता के मुंबई दौरे से कांग्रेस की नाराजगी के सवाल पर शेलार ने कहा कि महाविकास आघाड़ी में कांग्रेस की कोई हैसियत नहीं। कांग्रेस को शिवसेना और राकपा नहीं पूछती है।
ममता की ओर से केंद्र सरकार के खिलाफ क्षेत्रीय दलों के गोलबंदी की कोशिश पर शेलार ने कहा कि विपक्ष चाहे जितने दल को अपने साथ में ला ले, विपक्ष का नतीजा शून्य ही रहेगा। शेलार ने कहा कि ममता पश्चिम बंगाल में औद्योगिक निवेश को आकर्षित करने के लिए मुंबई में उद्योग समिट करने आई थी और प्रदेश की सरकार उनकी मदद कर रही है। पूर्व मुंबई पुलिस आयुक्त परमवीर सिंह व सचिन वाझे की एक कमरे में एक घंटे तक मुलाकात इन दिनों चर्चा में है। काफी सवाल खड़े किए जा रहे हैं। इस कारण के यू चांदीवाल कमेटी ने अब राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख व वाझे को अलग-अलग तारीख को बुलाया है। कमेटी ने वाझे को 8 दिसंबर को कमेटी के सामने पेश करने को कहा है, जबकि पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को 9 दिसंबर को बुलाया गया। बता दें कि राज्य सरकार ने पूर्व मंत्री देशमुख पर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच के लिए पूर्व न्यायमूर्ति चांदीवाल की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया। देशमुख को मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया और वो आर्थर रोड जेल में है, जबकि वाझे को एंटीलिया मामले में एनआईए ने गिरफ्तार किया है और वाझे को नई मुंबई की तलोजा जेल में न्यायिक हिरासत में रखा गया है। अधिवक्ता कैस्टलिनो ने एक सवाल के जवाब में वाझे ने कहा कि काम के अलावा कभी पूर्व गृह मंत्री देशमुख से नहीं मिला है। वाझे ने कहा कि मुझे यह याद नहीं कि मैंने कभी पूर्व मंत्री देशमुख से अनधिकारिक रूप से मुलाकात भी की हो। मैं हमेशा पूर्व मंत्री देशमुख से आधिकारिक तौर पर ही मिला हूं। वाझे ने आयोग के सामने दावा किया था कि जब वह राष्ट्रीय जांच एजेंसी की हिरासत में था तो उस समय उसने दबाव के चलते कई दस्तावेजों में हस्ताक्षर किए थे।
राष्ट्रगान के अपमान को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी घिरती नजर आ रही है। जी हां, एक भाजपा नेता ने पुलिस में मामला दर्ज कराया है। शिकायत में कहा गया है कि ममता बनर्जी ने बैठे-बैठे राष्ट्रगान गाया। उधर कांग्रेस नेतृत्व से नाखुश चल रहे जी ट्वेंटी थ्री गुट के सदस्य गुलाम नबी आजाद ने कांग्रेस को आईना दिखाया है। उन्होंने एक जनसभा में कहा कि कांग्रेस को वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में 300 से अधिक सीटें आती नहीं दिखाई पड़ रही है। तो खुशी की बात यह है कि दिग्गज भारतीय महिला एथलीट अंजू बॉबी जॉर्ज को वर्ल्ड एथलेटिक्स ने woman of the year award से सम्मानित किया है। इसी बीच गुजरात के गिर सोमनाथ में तेज बारिश और हवाओं के कारण कम से कम 10 से 12 बोट समुद्र में डूब गए। बताया जा रहा है कि इस हादसे के बाद 10 मछुआरे गायब हो गए। इस, इसके अलावा उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अब मथुरा की एंट्री हो गई है। जी हां, प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने ट्वीट ने सियासी सरगर्मी बढ़ा दी है। विरोधी हमलावर है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। केंद्र सरकार को घेरने के लिए पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी खूब दौरे कर रही है।
देश की मुख्य पार्टियों के वरिष्ठ नेताओं से भी मिल रही है। इसी बीच मुंबई में एक भाजपा नेता ने उनके खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। शिकायत में लिखा है कि बुधवार को पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी ने कथित तौर पर बैठने की स्थिति में राष्ट्रगान गाया और फिर अचानक चार या पांच छंदों के बाद रुक गई। उन्होंने राष्ट्रगान के प्रति पूर्ण अनादर दिखाया है। इसके लिए पुलिस शिकायत दर्ज की है। महाराष्ट्र बीजेपी नेता प्रतीक कारपे ने ट्वीट किया है कि क्या यह राष्ट्रगान का अपमान नहीं है? जब सीएम ममता बनर्जी ने बैठकर राष्ट्रगान शुरू किया तो वहां मौजूद कथित बुद्धिजीवी क्या कर रहे थे? उन्होंने आरोप लगाया कि सीएम बीच में ही अचानक रुक गई थी। भाजपा नेता अमित मालवीय ने ट्वीट किया कि हमारा राष्ट्रगान हमारी राष्ट्रीय पहचान का एक ताकतवर प्रदर्शन है। सार्वजनिक पद धारण करने वाले कम से कम इतना कर सकते हैं कि वे इसका अपमान न करें। दरअसल पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भाजपा के खिलाफ मोर्चा खड़ा कर रही है। इसी क्रम में वे महाराष्ट्र पहुंची थी, जहां यह घटना हुई। कांग्रेस नेतृत्व से नाखुश चल रहे जी ट्वेंटी थ्री गुट के सदस्य गुलाम नबी आजाद ने एक बार फिर कांग्रेस की स्थिति पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने जम्मू कश्मीर के पुंछ की जनसभा में कहा कि कांग्रेस को वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में 300 से अधिक सीटें आती नहीं दिखाई पड़ रही है। कुछ लोग दावे कर रहे हैं, लेकिन ऐसा मुझे होता नहीं दिख रहा है। दरअसल वे भाजपा सरकार की ओर से 5 अगस्त 2019 को हटाए गए धारा 370 और 35 ए पर अपनी बात रख रहे थे। उन्होंने कहा कि कुछ लोग धारा 370 को बहाल करने की बात कर रहे हैं, लेकिन इसके लिए कांग्रेस को 300 से अधिक सीट आनी चाहिए। अगले लोकसभा चुनाव में ऐसा होता हमें नहीं दिख रहा है। आजाद ने कहा कि हम पर धारा 370 की बात नहीं करने का आरोप लगाया जा रहा है। पिछले तीन साल में संसद में सबसे अधिक हमने इस मामले की बात की। अब मामला सुप्रीम कोर्ट में है, इसलिए इस मामले पर कोई बात करने से लाभ नहीं होगा। धारा 370 को बहाल करने का मामला या तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश से हो सकता है या फिर संसद से, और वर्तमान सरकार तो इसे बहाल करेगी नहीं। दिग्गज भारतीय महिला एथलीट अंजू बॉबी जॉर्ज को वर्ल्ड एथलेटिक्स ने women of the year award से सम्मानित किया है। अंजू वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली भारत की पहली और इकलौती एथलीट है। उन्होंने 2003 में इस प्रतिष्ठित चैंपियनशिप के लॉन्ग जंप स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। वर्ल्ड एथलेटिक्स संस्था ने अंजू को यह अवार्ड भारत में खेल को आगे बढ़ाने के प्रयास के साथ महिलाओं को प्रेरित करने के लिए दिया है। इंडियन एथलेटिक्स फेडरेशन की सीनियर उपाध्यक्ष अंजू ने साल 2016 में युवा लड़कियों के लिए ट्रेनिंग एकेडमी खोली थी, जिसने अंडर 20 पदक विजेताओं को तैयार किया।
अंजू ने कहा कि वह यह सम्मान पाकर गौरवान्वित और अभिभूत है। वह एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया ने अंजू को सम्मानित किए जाने पर वर्ल्ड एथलेटिक्स को धन्यवाद देते हुए ट्वीट किया कि इंडियन एथलेटिक्स के लिए यह गर्व की बात है। वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2021 जीतने वाले सभी विजेताओं को बधाई। अंजू ने आईएएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप पेरिस 2003 में गोल्ड मेडल जीता था। इसके अलावा उन्होंने मोनाको में 2005 में आईएएफ वर्ल्ड एथलेटिक्स फाइनल्स में भी सोने का तमगा हासिल किया था। गुजरात के गिर सोमनाथ में तेज बारिश और हवाओं के कारण कम से कम 10 से 12 बोट समुद्र में डूब गए। बताया जा रहा है कि इस हादसे के बाद से 10 मछुआरे गायब हैं। बता दें कि कल से ही खराब हो रहे मौसम को देखते हुए हवामान विभाग ने मछुआरों को समुद्र में नहीं जाने की चेतावनी दी थी। यहाँ प्रशासन की तरफ से कहा गया है कि लापता मछुआरों की तलाश की जा रही है। महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय इलाकों में बुधवार से बारिश हो रही है और मौसम विभाग ने भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इसके साथ मछुआरों के लिए 5 दिन की चेतावनी जारी की गई है। अरब सागर में बने निम्न दबाव के क्षेत्र और पश्चिम विक्षोभ की वजह से मुंबई, इसके उपनगरीय इलाकों और उत्तरी और मध्य महाराष्ट्र तथा गुजरात के दक्षिणी हिस्से में बुधवार को बारिश हुई। नवंबर दिसंबर में महाराष्ट्र में सामान्य तौर पर बारिश नहीं होती है, लेकिन दक्षिण पूर्व और मध्य अरब सागर के ऊपर बनी चक्रवाती हवाओं की वजह से बारिश हुई है। आईएमडी के राष्ट्रीय मौसम पूर्वानुमान केंद्र के प्रमुख ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ के संपर्क से भूमध्य सागरीय क्षेत्र में एक चक्रवाती प्रवाह उत्पन्न होता है। इसी का प्रभाव देखा जा रहा है। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अब मथुरा की एंट्री हो गई है। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के ट्वीट ने सियासी सरगर्मी बढ़ा दी है। मौर्य ने लिखा है कि अयोध्या काशी में भव्य मंदिर निर्माण जारी है, मथुरा की तैयारी है। जय श्री राम, जय शिव शंभू, जय राधे कृष्ण। विपक्षी दल अब ट्वीट को लेकर हमलावर है। हिंदुत्व के मुद्दे को हवा देने के आरोप के साथ सवाल भी पूछा है कि चुनाव से पहले ही भाजपा को भगवान क्यों याद आते हैं। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि बीजेपी को किसी भी नारे या मंत्र से मदद नहीं मिलेगी। केशव मौर्य के दो लाइन के ट्वीट ने बड़ा संदेश देने की कोशिश की है। भाजपा का संगठन या सत्ता से जुड़ा कोई और नेता इस मुद्दे पर सामने नहीं आया है। हालांकि यूपी सरकार में ही कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने अलग सुर अलापा है। उन्होंने कहा, अयोध्या, काशी व मथुरा न कभी चुनाव का मुद्दा था, न आज है और न ही भविष्य में रहेगा। प्रधानमंत्री हमेशा विकास के मुद्दे की बात करते हैं। कौशाम्बी में बसपा के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्र ने मौर्य को आड़े हाथ लेते हुए कहा कि जनता उनका असली चेहरा पहचान चुकी है। मौर्य अगर यह सोचते हैं कि वह ध्रुवीकरण कर लेंगे तो यह सबसे बड़ी भूल है।
दुनिया भर में एक बार फिर से कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की दहशत है। शोध करने वाले इसके गुणधर्म को खंगाल रहे हैं।
इसी बीच WHO ने राहत भरी खबर दी है। WHO ने कहा है कि यह वेरिएंट ज्यादा लोगों को संक्रमित तो कर रहा है, लेकिन डेल्टा की तरह खतरनाक नहीं है। इसके अलावा अनेक देशों में तनातनी भी सुर्खियों में है। तालिबान ईरान, चीन जापान और फ्रांस इंग्लैंड में आपसी बयानबाजी के कारण मुश्किल हालात पैदा हो गए हैं। अफगानिस्तान ईरान की सीमा पर हिंसक झड़प की खबर है तो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे के ताइवान पर आए एक बयान से नाराज चीन ने बीजिंग में जापान के राजदूत को विदेश मंत्रालय तलब कर दिया। और फ्रांस के राष्ट्रपति एमनुअल मैक्रो ने एक निजी बातचीत में ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को जोकर कह दिया। तीनों ही मामले एक तरह से छह देशों के बीच फिर से तलवारें खींच गई है। बहरहाल इतिहास ने फिर कौतूहल पैदा किया है। तंजानिया में मिले 3.7 करोड़ साल पुराने पदचिन्हों की पहचान हो गई है। खुलासा हुआ है कि ये प्राचीन भालू के नहीं बल्कि इंसानों के पदचिन्ह है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से मची दहशत पर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने राहत भरी खबर दी है। WHO ने कहा कि ओमिक्रॉन के ज्यादातर मामले हल्के हैं, पर आंकड़े बता रहे हैं कि ओमिक्रॉन mutant strain delta variant की तुलना में ज्यादा लोगों को संक्रमित कर रहा है। यहां तक कि वैक्सीन की सारी डोज लेने वाले भी इससे बच नहीं पा रहे हैं। WHO के अधिकारी के नाम नहीं बताने की शर्त पर कहा कि इस बात के कोई संकेत नहीं है कि वर्तमान वैक्सीन अस्पताल में भर्ती कराए जाने और मौतों की संख्या को कम रखने में कम प्रभावी होंगी। यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि WHO किस साक्ष्य की ओर इशारा कर रहा है। इसके बावजूद अब WHO ने पहली बार आधिकारिक तौर पर स्वीकार किया है कि डेल्टा वेरिएंट की तरह से ओमिक्रॉन वेरिएंट दुनिया में तबाही नहीं मचाएगा, जैसा कि शुरू में आशंका जताई गई थी। दक्षिण अफ्रीका में कोरोना केस बढ़े हैं, लेकिन अभी भी कम है। दक्षिण अफ्रीका में ओमिक्रॉन के 172 मामले आए हैं और नए वेरिएंट से पीड़ित मरीजों में बहुत हल्के लक्षण देखे गए हैं। ओमिक्रॉन के खतरे के बाद भी दक्षिण अफ्रीका में अभी भी आबादी के लिहाज से ब्रिटेन और अमेरिका की तुलना में कम कोरोना मामले आए हैं। अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। आए दिन आतंकी हमले हो रहे हैं। ताजा मामले में ईरान के सैनिकों और तालिबानी लड़ाकों के बीच अफगानिस्तान ईरान की सीमा पर हिंसक झड़प की खबर है। हालांकि इस हिंसक झड़प में किसी की मौत नहीं हुई है। झड़प के बाद कहा गया कि ऐसा गलतफहमी की वजह से हुआ है। ये लड़ाई हिरमंद काउंटी के शाघालक गांव में हुई। ईरान के इस्लामिक रिवॉल्यूशन गार्ड कॉर्प्स ने कहा कि तस्करी रोकने के लिए अफगानिस्तान के साथ लगी सीमा के पास ईरानी क्षेत्र में दीवारें खड़ी हो गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ ईरानी किसानों ने दीवारों को लांघ लिया था, हालांकि वह ईरान की सीमा के भीतर ही थे।
लेकिन तालिबानी बलों को लगा कि किसान उनके इलाके में आ गए हैं, जिसके चलते उन्होंने गोलीबारी करना शुरू कर दिया। इसी क्रम में बताया गया कि तालिबानी लड़ाकों ने कई चौकियों पर कब्जा कर लिया है। हालांकि इस दावे को खारिज कर दिया गया है। याद रहे, तालिबान ने अगस्त में विदेशी सेना की वापसी के बाद अफगानिस्तान पर नियंत्रण कर लिया था। ईरान ने तालिबान सरकार को आधिकारिक तौर पर अभी तक मान्यता नहीं दी है। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे के ताइवान पर आए एक बयान से नाराज चीन ने बीजिंग में जापान के राजदूत को विदेश मंत्रालय तलब कर लिया। विदेश मंत्रालय के बयान में कहा गया है कि चीन की सहायक विदेश मंत्री हुआ चुनयिंग ने जापान के राजदूत शुई हिदेओ के साथ हुई मुलाकात में शिंजो आबे के बयान को गलत और इसे चीन जापान संबंधों के बुनियादी मानदंडों का उल्लंघन भी बताया था। ये चीन की संप्रभुता को खुले तौर पर चुनौती और ताइवान की आजादी की बात करने वाले ताकतों का समर्थन है। चीन इसका कड़ा विरोध करता है। इससे पहले जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने ताइवान के एक थिंक टैंक के वर्चुअल फोरम में कहा था कि यदि चीन ने ताइवान पर हमला किया तो न तो उनका देश और न ही अमेरिका ताइवान के साथ खड़ा हो सकता है। उन्होंने कहा कि ताइवान पर हमला होने पर जापान की सुरक्षा गंभीर खतरे में पड़ जाएगी। शिंजो आबे ने पिछले साल जापान के प्रधानमंत्री का पद छोड़ दिया था। वो वहां की सत्तारूढ़ लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता हैं और अभी भी पार्टी में प्रभावशाली है। ताइवान और चीन के साथ जमकर ठनी है। चीन ताइवान पर अपना एकाधिकार मानता है और ताइवान इसे सिरे से खारिज करता रहा है। इस तनातनी को दोनों देशों की ओर से की जा रही बयानबाजी और पेचीदा बना रही है। फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रो ने एक निजी बातचीत में ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को जोकर के रूप में संदर्भित किया। फ्रांस के एक पत्रिका ने इस बात की पुष्टि की है। पत्रिका के अनुसार जॉनसन के द्वारा चिट्ठी भेजे जाने से नाराज मैक्रो ने गुस्से में आकर यह बात कही। मैक्रो यही नहीं रुके, उन्होंने ब्रिटिश प्रधानमंत्री के व्यवहार को अशिष्ट बताया। यह प्रतिक्रिया तब आई जब पिछले बुधवार को चैनल में एक शरणार्थी नाव के डूबने के बारे में दोनों नेताओं के बीच फोन पर बात हुई। इसके बाद मैक्रो ने जॉनसन के व्यवहार के बारे में शिकायत की। हालांकि इससे भी बड़ी वजह वह चिट्ठी मानी जा रही है जो कि ब्रिटिश पीएम बोरिस जॉनसन के द्वारा फ्रांस के राष्ट्रपति को भेजी गई थी। दरअसल इस चिट्ठी में जॉनसन ने ज्वाइंट पेट्रोलिंग कराए जाने की बात कही थी ताकि फ्रांसीसी समुद्री तटों से आने वाली नावों पर प्रतिबंध लगाया जा सके। उनकी इसी बात को फ्रांस ने अस्वीकार्य बनाया है। फ्रांस का कहना है, हम ब्रिटिश प्रधानमंत्री की सार्वजनिक चिट्ठी को अस्वीकार करते हैं और इसे मंत्रियों के बीच होने वाली चर्चा के विपरीत मानते हैं। इस चिट्ठी के बाद से ही विवाद और गहरा गया।
तंजानिया में मिले 3.7 करोड़ साल पुराने पदचिन्हों की पहचान हो गई है। अब तक माना जाता था कि ये भालू के पैरों के निशान हैं। हालांकि अब खुलासा हुआ है कि ये प्राचीन भालू के नहीं बल्कि इंसानों के पदचिन्ह हैं। ताजा शोध के मुताबिक बड़े अंगूठे और विशाल एड़ी के निशान वाले जीवाश्म तंजानिया में साल 1976 में मिले थे। इनकी पहचान अज्ञात दो पैरों वाले जीव इंसानों के पूर्वज हो सकते हैं। इन इंसानों के पूर्वजों के चलने का ढंग काफी अजीब होता था। इस तरह के अलग पदचिन्ह नजदीक के लाइटोली पुरस्थल पर मिले हैं। शोधकर्ताओं ने कहा कि पदचिन्ह इस तरह से बने हैं जैसे यह जीव प्रत्येक पैर को शरीर की मध्य रेखा से पहले दूसरे पैर के सामने छूने के लिए रख रहा होगा। मुख्य शोधकर्ताओं और ओहियो यूनिवर्सिटी में सहायक प्रोफेसर एलिसन मैकनट ने कहा कि यह पदचिन्ह तब बने होंगे जब इंसानों का यह पूर्वज एक ऐसी जमीन से गुजर रहा होगा जो समतल नहीं थी। साल 1978 में लाइटोली स्थल पर एक के बाद एक 5 पदचिन्हों की खोज हुई थी। साल 2019 में मैकनेट और उनकी टीम ने इन पदचिन्हों की दोबारा जांच की थी और उनकी तुलना भालू चिंपैंजी के पैरों के निशान से की थी। शोधकर्ता इसके और इतिहास को खंगालने में जुटे हैं। उम्मीद है कोई और रहस्य सामने आ सकता है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।